है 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 लो फ्रेंद्स नोश्कार वेलकम एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है डिजिटल दुनिया की अद्बूत प्लेट फोर्म पर मैं डोक्टर विक्रम सिवालब परिवार के और से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं अब इन दन करता हूं दोस्तों जैसा कि आपको पता है आज हम आने वाले थे जो आज का हमारा एक्जाम हो है जैट का उसकी आंसर की को लेके जो भी जैट में क्योशन आई हैं उन सभी सब्जेक्ट की हम यहां पर आंसर की लेके आज आए हैं तो जो भी साती हमारे से परफॉर्वेंस कैसी है जो भी हम यहां पर आंसुर करेंगे वो सबसे सटीक और जो अथंटिक सोर्स हैं उन से हम आपको बताएंगे को जो भी आंसुर हैं तो आप सभी एक बार जुड़ जाएं जो लोग जुड़ गए वो एक बार मेरे को हेलो हाई कर दीजे तो अभी एकार सभी साथ जीट जिड़े और सभी आपके मिटरों से आस बिसंग सेडे अबी तो देखते हैं कैसा आपका प२िशे से एक्जाम दिये होंगे क्योंकि जो हमारे से जुड़ेवे मित्र थे शिवाले किलासे से उनको पता एकसर लगबग वही कुशन्स जुआए हैं जो लगबग हमने पड़े हैं तो आप सभी को सुभाम नहीं देते हैं माने वाले समय के लिए तो एक बार आप सभी जुड़ें और फिर सुरू करते हैं हम आज का जो हमारा सेशन है उसको जुड़ चुके हैं जैसिंग है राम रमेश कुमार गोड़ इवनिंग सभी को गोड़ इवनिंग नमश्कार सभी को फ्रेंटि मैं आपके कमेंट्स यहां पर देखताराऊंगा आप अपनी जो भी बात है जिग्याशा है उसको आप सेयर कर सकते हैं और उसके बाद मुग मैं आज के जोड़ किये तो फ्रेंटि मैं सब्सेंटी में पर देकिए सुरुप अं करते हैं सबसें पहला के भोजन के रूप में जाना जाता है गरीबों के भोजन पूर मेंस फूड किसको कहते है और आपके पास जौर है जो है बाजरा है और लोबिया है कौन सी फसल है जिसको गरीबों का भोजन कहते है हैं थो हम सभी जानते हैं कि बाजरे को गरीबू hoon के थे हैं तो अगर दूसरा जोकिशन आसे पर आप इसको जो हमनेक्स देख ए वे कि चलिए थूर दो पर आते हैं उड़ का वय क्या है मिथे नाम क्या है जो है लिए ग्राम जिसको 은क्तकर इसका वय नाम के है देखें यहां पर जो संपे शारे किशारे धी शारे विज्ना रेडिएट्हहएं एक उप्षन किसका यह हम जानते हैं यह मूंग का है दूसरा जो उफ्षन है विगना मूंगो है तो मूंगो किसका है विगना मूंगो उडद का ही तो है तो दूसरा हो गया उडद तीसरा कहजान किसका है यह अरहर का है और चोथा जो उफ्षन है विगना यूंजी कुलाटा विगना यूंजी कुल जो होगा ल obsession हो किस प्रकर्या से अलग करते हैं जूँट जो है उसका रेसा किस प्रकरिया से अलग करते हैं पाइबर ऑ जूट जो को सबस्क्रहां करते हैं सारे के सारे जो प्रोसेस हैं किस किस में करते हैं निपिंग जो है निपिंग हमसर जाने चना के अंदर करते हैं जिसको उपर से जो चना होता है उसके पोधूं को थोड़ा-थोड़ा काट दिया टोपिंग जो है, टोपिंग ये कपास में की जाती है, इसमें भी टोप, टोप को यनि टोप को तोड़ा जाता है, रेटिंग जो है, रेटिंग जूट में ही करी जाती है, तो इसका राइट आउसर हो जाएगा, यहां पर रेटिंग या जूट का प्रक्रिया अलग करने के प फूल गोबी का वीपंटं विपंटंट होता है तो सभी लोग में रिखाकmemberols इससे परीछीतों के बलिबादकी यह मोलेबडेनम की कमी से होने वाला एक का एक विकार है फूल गोबी का 14 जिस के अंदर जो फूल गोवी के फल हैं उनमें टेल यानि पूछ जैसे आकरती बन जाती है नेक्ट कोशन कोशन नमर च्यार है बरसीम में नाइट्रोजन इस त्रिकर नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है बरसीम के अंदर है उसके लिए कौन सा जीवन उतरदाई है तो यहां पर ज जैसे जैपोनिका है तो जैपोनिका किस में करते हैं जैपोनिका जो है वो सोयविन में करते हैं इसके लाब़ जो फैजियोलाई है यह मूंग में करते हैं मोट में करते हैं इन में करते हैं और राइजोबियम ट्राइफोलाई जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा तो यह यहां पर इसका राइट आंस रोगा राइजोबियम ट्राइफ लाई ओफ्षन नमबर थी चलिए नेक्ट पर आगे चलते हैं हम कोशन नमबर 6 पर में यहां पर मारा हूँ चलिए कोशन नमबर 6 आपके सामने आ गया है फ्रेंड्स क्या है हाई ग्रो मीटर के द्वारा माप आ जाता है नाम से ही पता चल रहा हाई ग्रो मीटर हाई ग्रो अगर थोड़ा सा अगर बेसिक टर्म्स के आदर पर जाएंगी तो यहां पर हाई ग्रो से आपको पता चल जाएगा हाई ग्रो एनी आदरता होती है तो हाई ग्रो मीटर से क्या नापेंगे यहां पर हाई ग्रो मीटर से नापेंगे सापेक सी के आदरता तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आदरता इसको थोड़ा सा वाइनल कर लेते हैं च यहांपर कमेंट्स मेरे को कड़ेंट नहींट से मापी जाते हैं तो यह हो गया question number six next question जो जट में अग्री कल्चर में था वो था अधिक्तम जल उप्योग दस्ता जिसको कहते हैं water use efficiency water use efficiency कौन सी प्रणाली के अंदर या कौन सी सिचाई की विदी के अंदर सबसे ज़्यादा होती है तो यहाँ पर देखिए मोटे मोटे तोर पर अपन पढ़ते हैं कौन सी सबसे ज़्यादा सिचाई की दक्सता किसी में होती है यहाँ पर लेकिन जेट और सिचाई आगासा है दो सकता है यह जेट आपने कम पढ़ा हो जेट भी एक प्रणाली है जिसके अंदर सिचाई जो है वो चालू तरफ चालू दिसाओं के अंदर बोचार की रूप में ही जाती है जेट जेट हो गया फोवारा हो गया बूद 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 हो गया और कूंड हो गया तो इसका राइट आशर हो जाएगा डूरीप इरिगेशन या बूद बूद सिचाई विद्धी नेक्स्ट कोशन क्या है नेक्स्ट कोशन हमारा निम्न में से कौन सा गेहूं मैक्रोणी के नाम से जाना जाता है तो मैक्रोणी गेहूं को मैक्रोणी के नाम से जानते हैं देखिए चार गेहूं आपके सामने तीन गेहूं सभी ने लगवग पड़े हैं ट्रिट गमेस्टी व हो गया मैक्रोनी वीट और डाइगोकम जो है इसको इमर वीट के नाम से जानते हैं तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रो यहाँ पर राइट आंसर हो गया फ्रेंट सीज कम डूरम चलिए आप सभी लोग जुड़ते रहें और डिसकस करते रहें और जो लोग जुड़ कहें हैं वह युक जैकार लगा दे जह हो कह रहें कुछ लोग चलिए आगे चलते हैं अपन धान धान या राइस जो है वो सेल पोलिनेशन होता है क्रोज पोलिनेशन होता है ओफन क्रोज पोलिनेशन होता है इन में से कौन सा परागन धान के अंदर होता है तो हमें पता है कि गयों के अंदर धान के अंदर जोक के अंदर सेल्फ ही तो होता है तो self हो गया तो कुन सा हो जाएगा यहाँ पर सव परागन वाला option इसका right हो जाएगा तो question number 9 का right answer है सव परागन चलिए question number next पे चलते हैं ओके डवल किल करने ठीक है ठीक है हो गया question number next जो हमारा question number 10 इस पे आजाते हैं मित्रों देखें क्या है question number 10 है ओस को मापने का do जो है उसको मापने का instrument कौन सा है यह थोड़ा सा question जो है अच्छा question या पर आया है ओस को मापने का यंदर कौन सा है अगर आप जुड़ रहें तो एक बार देखें बता कि बताओ मेरे को कौन साथ साही करके हैं जो लोग जुड़ रहें ओस को मापने का यंतर या जो भी लोग हम से जुड़ चुके हैं वह एक और मेरे को ओप्शन क्या कहें यहां पर देखें कि साइक्रोमीटर है साइक्रोमीटर जो है वह भी आदर्ता को मापने का इंस्टुमेंट है तो इससे भी क्या मापा जाता है इससे भी फ्रेंड्स आदर्ता मापी जाती है तो साइक्रोमीटर हो गया आदर्ता वाला थर्मामेठ्न हम समीत जानते हैं तापमान को थर्मामेठ्न द्वरण नापा जाता है। और पायरेनोमीटर ये जो सूर्य की किरण को पैसे तरंग की किरणों को नापा जाता है वृर बच गाया कुछ सा बच गाया डुसु TOP तो ड्रोसो में इसका हो जाएगा राइट आंस्वर डू या ओसको मापने का यंद्र हो गया कूंसा ड्रोसो मीटर चलिए नेक्ट कोशन पर आते हैं बहुत आसान कोशन है रैप सीड या सर्सूं या मस्टर्ड जो है उसमें एक हजार जो बीज है उनका वजन कितना होता है त क्योंकि बहुत बारी बीज होता है तीन से पांस गिराम में लगबग हजार बीज जो है वह आ जाते हैं सर्सूं या रेप सीडिया मस्टर्ड गे नेक्स्ट कुशन बड़ा ही इंपोर्टेंट कुशन जो अक्सर एक्जाम्स में पूछा जाता रहा है क्युशन है क्या पीज होगी तो उनको पानी के साथ नीचे चला जाने क्या था लिचिंग कराता है सीपेज जैसे यह डाउनवार्ड मुपेज यहां पर पूचा है सीपेज यंदर होरीजेंटल मुपेंट होता है जो नैरी चेत्र होते हैं नैरों के आसपास जो बगल में से पानी बैता है उसको सीपेज का आ जाता है अब उप्सन बचके आपर क्या परकोलेशन और इन्फिल्ट्रेशन तो इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस से आपर अगर डाउनवाड मुवमेंट हो रहा है नीचे की तरफ पानी जा रहा है जब इनकी उसका नीचे चले जाना इन्फिल्ट्रेशन का रहा है तो परकोलेशन हो जाएगा इसका राइट आंस्वर मिर्दा में जलका नीचे की उर्गति करना परकोलेशन इन्फिल्ट्रेशन जो है वो सतय से जलका जाना सतै से जल्का तो पर कोलिशन हो जाए किसका right answer next question hiking to moon या उरद के द्वारा मिटी में कितने केजी नाइटेय। का fixation किया जटा है कितने केजी nitrogen का इस्थिरी करन किया जटा है यहां पर जो option हैं यहांपर ऑफिचेतर से 80 हैं और Socks से एक तो फ्रेंड्स यहां पर मैं आपको थोड़ा सा बता दू यहां पर जो कुछ अच्छी जो ओथन्टी किताव है उनके लगबग इसमें 60-65 किलो के आसपास जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन किया जाता है तो उसके अकोडिंग हम देखें यहां पर तो 70 से पिछे जी थोड़ को हैं पुरानी पत्तियों का अंतैसरा कलोरोसेश इंटरवैनियल जो कलोरोसेश रहे हैं और यहां पर मेगणियिम plataforma है नहीं और दूसरा प् deployment फिसह पर तो यहां पर शल्पर कर नहीं पियाता है जस्ता इंटर्वीनियाल नहीं नहीं होता है तो इव्र जो पुरानी पति आहे उनके ऊपर होगा. इसका क्या इंटर्वीनियल क्लोरोसिष नेक्स्ट खूड़ा सा इसको अब बेंटे क्शिक्षिकर नम्मर 15 यहां पर ले लेते एजेटोबेक्टर एजेटोबेक्टर जो है वो क्या है सिंबायोटिक है या फिर 3 living है symbiotic का मलब सह जीवी सात में ऐसोचियन उसका है या पिर मुक्त जीवी है कौन सा है तो यहाँ पर rhizobium की बात के हम सभी जानते rhizobium सह जीवी है और isotovector मुक्त जीवी है तो इस condition में क्या है bacteria सभी जानते है तो कवक होगा नहीं तो इस condition में क्या हो जाएगा मुक्त जीवी nitrogen इस्त्री करण या जीवन तो right answer हो जाएगा 3 numbers का मुक्त जीवी nitrogen इस्त्री करण नेक्स्ट question नमर 16 कोन सा भाग बगीछव परबंदन के अंतरगत है यह अब तक जो question आई थे वो एग्रोनोमी की थे ससे विग्यान की थे अब question नमर 15 के बाद 16 नमर से question आ गए है किसके परबंदन का मतलब और चार्ड मेनेजमेंट और चार्ड मेनेजमेंट जो अपने परबंदन करते हैं फल लेने के लिए लगाने से लेके फल के उपज आने तक है उन में से कौन सा जो परबंदन इसमें नहीं आएगा मेनेजमेंट फैक्टर में नहीं क्या आएगा देखो तीन नमबर है जिसको पैंड़ाय अपन्ट सुधार या क्रोब इंप्रूउमेंट तो यहां पर राइट आंसर उजाएग। फैसर अजकित जो मेंनेजमेंट के पार्ट नहीं है बाकिसे मेंनेजमेंट के पार्ट है, परबंधन की पार्ट हैंломित्रों देन आपको यहां पर पढ़ना था फिरंट यह वाला, गेंदा एक लूज फुलावर की बात करें दो गेंदा और गुलदावदी हमने पढ़ते हैं कि इन में से क्या इनं में से कोई सा तना कवरम यानि कटिंग का परकार नहीं है न मेंसे ही पता चल रहा हुए आपड हुद का हाड उड कटिंग हाड हमलों कट्वर काष्ट कलम रूट कटिंग रूट कवालों जड कटिंग तो यह पूछ रहा तनिय की बात लिख दिया यहां पर जड कलम यह जड कलम यह जड कटिंग जो लगाते हैं शोप्ट उड इसके अंदर थुड़ा सा सोफ रहेगा वूड और से सेमी आडोन इसके अंदर स स्फट्व रहें एक साल करना है तो हांडोन हो गया सेमी आडून है तो लगर शैसे नोग माधा पुरान हो गया और सोब टूड़त तो लगबग आपने पुरानी शाका को अपना सोब टूड़े तो कंडिशन में आप आप रूट कटिंग जडवाली कलम तरह कलम नहीं हो जडवाली है तो यहां पर रूट कटिंग हो गया थोड़ा-सा इसमें टर्म जो है वो उसने हिंदी नि देंकि इंग्लिज दें पढ़ लिए तो उसने हाड़ वूड़ी लिगा कठ वर काश्ट्र इसलिए मां में सा कहता हूं कि इंग growth regulator का परीयोग, फलों को पकाने में करते हैं, बड़ा ही सामा नहींग कुम क्सी क्रोछ को रोकने वाला अर्म dri, वर्दी को कम करने वाला औरोध काया तो यहां पर राइट आंसर अपने आप ही कुन सा हो गया इथाइलीन तो क्यूशन नमर गुणिस का राइट आंसर हो गया इथाइलीन कि माउस पी है अच्छा नेक्स्ट पेज में थोड़ा से इसमें प्रॉल्म कर रहा है इक पर देख लीजिएगा नेक्स्ट पेज में आते समय चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट जो क्यूशन आजाता है हमारा कुश्ट नमर बीस पे उस पर आजाई आप क्यूशन नमर जो बीस आपके सामने आ अरका रक्षक के और किसका है ठामाटर की विमारियां उननों सब करतिरोदी किसम है जिसका नाम है अरका रक्षक तो बिमाटर की इसमे होगी उसा रलाओ उला एक पर बोच्चे व्रस व्यद्विक्ञितम डेक्न को आपने देखा ही होगा तो ग्लैडियोलस का प्रोपेगेशन काई से करते हैं तो कॉर्म से करते हैं देखिए यहां पर भी कॉर्म ही लिखा गनकंद नहीं लिखा तो कॉर्म या गनकंद एक ही बात हैं इंगलिस का वर्ड कॉर्म है हिंदि में गनकंद कह देते हैं तो यहां पर कॉर्म या गनकंद से ग् टिया नाम दूसरे लिए सारी कुलों के जैसे को कि था ये को किया कैते हैं कि फाल और सनी नाम ब्रका विस्व मेंinkि पदन में कौन सा इस्तान है तो भारत हम सब्रूट एं अनक्पाद ओधिज्बन घ्त में हैं कि इसके बाद चीन के बाद तो पर्थम चीन हो गया, दीत बारत हो गया, तो यहां पर दूसरा पर्मुख देस हो गया फलोए सभी उतपादन में भारत, Next Question, कर्तन, कर्तन का मालब, कलम जो है, कलम में जडने या जड निकालने हैं तू कोन सा PCR प्रियोग करा जाता है विकास नियामन का मलब वही होगा plant growth regulator कौन सा काम में लेते देखें इंडोल 3 butyric acid shortman लिको इसको IBA इसको कहे दिया हमना IBA 6 benzylidinin जो कि एक FCC acid है BA बोलते हैं इसको gibralik acid GA3 है और FCC acid ये भी ABA है और BA भी ABA है तो यहाँ पर जड़ निकालने के लिए हम सभी जानते हैं इंडोल butyric acid को काम में लेते हैं तो इंडोल butyric acid जो हो गया इसका right answer हो गया next question देगे बड़ा ही question को थोड़ा सा बदल के यहाँ पर दिया है bear की पोदे में किस से करते हैं कौन से मेथड़ से करते हैं air layering जिसको हवाई दाब कहते हैं हवाई साका में करते हैं bear में नहीं करते हैं हवाई साका के अंदर जो most gas लगा के फिर जो propagation किया जाते हैं तो air layering bear में नहीं करेंगे mount layering mount यानि जो धेरी बना के करते हैं कलिकान जो है वही करेंगे बेर के अंदर तो राइट अंसर हो जाएगा यहां पर बड़िंग अगर आप लोग जूड़ रहे हैं कमेंट्स भी कर सकते मैं आपके कमेंट्स यहां पर देखता रहूंगा comments visible नहीं हो थे अब मेरे पास visible है comments here good evening सब्सक्राइब को good evening budding budding कि कमेंट्स भी करते नहीं right answer का जो भी है अगर आपका confusion है आप वो भी यहांपर share कर सकते हैं हो सकता है आप कुछ अलग पड़े हो या आप अलग कर क्या हो करना तो चलो आपकी बात है जो हो सकता है लेकिन यहां पर जो है हम राइट पर डिस्क्रस करेंगे छहले फडिशन पर 26 को दिचानоп4 26 26 हम ने डिसक्रस करें लिया है हो कि बडिंग क्या है क्या है क्या है क्या है q related 27 25 हो गया 26 okay 26 प्याज में बल्ब विकास के लिए बल्ब जो बनता है प्याज के अंदर जिसको अपन खाने के काम में लेते हैं उसके लिए आइडियल टेंपरिचर कितना होना चाहिए देखें यहां पर दो बाते हैं एक तो प्याज का जो वेजिटेटिव ग्रोथ है प्याज कॉन से मोसम घुगाते हैं मोसम का अधारपर आप इस पर जाएंगी तो अपने आप यह बात के लिए रोगे कि आधा जो मुखे रूफ से रभी के मोसम किया अलंके खरीब में भी वहते हैं तो रभी के मोसम की है उस कंडिशन में यहांपर देखिए 15 से 25 रीक तैस से यह भी सिरेंजि भाय यह भी ज्यादा हो जाता है दस से पंदरा जो थोड़ा सा कम हो गया वेज़ेटिव ग्रोथ के लिए जरूर हो सकता है यहां पर जो ताप मान वह 15 के आसपास 15 से वीच तक रहता है बट अगर बात करें यहां पर बल्ब के लिए लिए तो बल्ब के ल क्योंकि जैट की ज्यादातर विद्यारती जो हमारे हिंदी मीडियम से थे तो एक्जागोनल जो उसको 60 हुजाकार कहते हैं उस प्रणाली के अंदर कितने पोदे अधिक लगते हैं वरगाकार की तुलना में तो देखिए दो में तो एक्जागोनल था एक क्विंकंस में जि कौन से फैमिली से ब्लों करता है तो पालक कौन से करता है पालक चुकंदर बत्वा खर बत्वा सब एक ही तो परिवार के सदस्य है और परिवार कौन से इनका परिवार इनका चिनोपोडेसी फैमिली है इनकी चिनोपोडेसी कुल है इनका चिनोपोडेसी तो चिनोपोडेस नेक्स्ट जो है राजस्तान की सीर से दो बीज मसाला फसले कौन से सीर स्वाइस कौन से बीज मसाले दो परमुक राजस्तान के अंदर उगाए जाते हैं बीज मसाले राजस्तान में तो गाए जाते हैं सारे लेकिन परमुक रूप से दो कौन से उगाए जाएंगे तो एक में तो धन्या हो जाएगा दूसरा पर्मुख, जीरा, धन्या, यहां पर दो प्रमुख, मसाले राजस्थान के हो गए, बीजे मसालों की बात करें, तो राइट आंसर हो जाएगा, फ्रेंड्स यहां पर जीरा और धन्या, चले कुशन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं, कि कुशन नमबर नेक्स्ट थर्टी आएगा ना टूंटी नाइन के माद थर्टी ठीक है थर्टी कुशन हाल ही में जारी ये कुशन थोड़ा सा रिसेंट आ गया थोड़ा सा नए आ गया वेराइटी में हमें साब को कहता था जो लोग पढ़ रहे हमसे के ठोड़ा सा नई वेराइटर रहें यहां पर देखे हाल ही में जारी की यानि कि कहो सी नई वेराइटी जो है जो जारी इसमें अधिक सुक्सम पोशक्तत्त मीयुक्स बीसके अंधर है तो हैको सिया यहां बची कूफरी मानिग बची और कूफरी करन बची दो वराइतियां जो घुली जो फूँएए टी उन्में ऐक टो कूफरी मानिग एक जो है कूफरी निलकूट ती जो काने करोटीन जल्दी जल्दी करवाओ ओके अंकिता ठीक है जल्दी जल्दी हो रहा है बस अपने और कुश्वन बस गए होटीकल चर यहां पर कंप्लीट हो जाता है कुश्वन नमर 31 पर आ जाते हैं नेक्स पर निमन लिकित में से कौन सा जानवर जुगाली करता है सब जानते हैं पढ़न अगला क्यूसर रास्ट कार जिस में यह यह दो मनद्द्र के अंदर बकरी के व्यस्वन को क्या आ जाते हैं बड़ा ही जेडेके पर लोगत दिश्वन होगे देखें बकरी के नर्को बैल तो कह नहीं सकते शिदी शिवाते हैं सूर भी नहीं कह सकते क्या बच गया तो रेम बच गया बच गया तो रेम जो है वो किसको कहते हैं रेम कहते हैं भेड के नर्को जिसको अपने मेंडा कह देते हैं इंदी में सीधी बसा में और बकरी को क्या क कितोस्स कितोस्स चे होते हैं तो मैंटबोलिंग डिजीज्च हैए मिटबोली किसे में में मैठनबोलीच कि रहा मैठनबोलिक मामीड़ीत रर्चाइब से खते हैं मेटबोलिऑ मोन किस गरंथी द्वारा सरावित करा जाता है यहां पर भी आपको इंगलीश वाला पढ़ना था एड़नील से करी जाती है ओड़नील को इंदी में क्या करेंगे अधीवरक करेंगे तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा अधीवरक कुश्चन नमर 37 क्या है विस्व में ज्धा पाई जाते है लाईश्टोग भारत की सब ज्यादर मिलक फिवर मिलक फिवर जो है उसका में सरीर का कम होता है पर फॉसका में इ engage तो समाने से कम हो जाएगा यहां पर ना उतार चड़ा बड़ेगा next question ay mawesi के नाम से आप समझ गोंगा सारे परसों की बात रही है यहां पर लेकिन यहां पर देखे क्या पूछा है cattle पूचा है cattle का मतलब और गाय पूचा है तो गाई में करो मुझों नमर कितने होते हैं देखी छी आली सा आदमी के अंदर होते हैं पचास पचास जो वाटर बफल होते हैं उनमें होते हैं साट क्या हो जाएगा साट यहां पर रायट अंशर हो जाएगा जो गाय या गोवंस में होता है वह बहुत यह न के बराबर होता है तो यहां पर यह, यह हो गया हमारा फॉर्ट पेलट था उसका complete हमने यहां पर डिसकस कर लिया है दूसरा जो पार्ट होगा वह सर बाइलो जी का डिसकस करेंगे तो बाइलो जी का पार्ट भी आपके सामने आने वाला है और मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से करके आएंगे धन्यवाद जैजवान जैखिसान अगर आपका माइक लगाला जो मैं कि अपनी बच्छों का हारदिक स्वागत है अपने बाइलो का पेपर बहुत अच्छा वहागा जैट बहुत अच्छा शांदार प्र आया है जैसा आपको पड़ाया गया तो सबसे फर्स्ट आफ यह पहला जो क्योशन है बिटा आपने तो वह पहला क्यों जाने वाला है तो यह फर्स्ट क्योंसे परजाती सब्द किस ने दिया हूं को इंड तरम इस पिसीज तो परजाती सब्द जो देने वाला साइंटिस्ट है तो आप्शन में अपने पास में एरिस्टोटल है केर लिनियस है जॉन रे एंड चाल्स डार्विन तो फरस्ट आंसर आपने देख परजाती सब्द परजाती सब्द जो देनल साइंटिस्ट एव जोन रहे कौन है जोन रहे ठीक है नैक्स्ट क्योशन बहुत ही अच्छा क्योशन दा दूसरा क्योशन है द्वी बीज पत्त्री तने में समवहन बंडल होते हैं तो वस्कूलर बंडल इंडाइकोट इस्टेम सब्सक्ण के अंदर पूछ है किस बारे में समवहन बंडल में कोड पूले 9 विट पीरा शॉलाइक जैलम आता है और एक एक्षार्ज च्लॉज कोंजाइट एक्सार्ज तो जो अपना राइट आंसर जाने वाड़ा है सेकंड कोशन का राइट आंसर जो है वह वह ओपन कोजोएंट एंड एंड आर्च खुले संयूट एंड एंड आर्च नाक्स्ट के बारे में चर्चा करते अगला क्योशन है नुक्लियस की डिस्कावरी तो सेल नुक्लियस वर फॉस्ट डिस्कावर्ड बाई तो सेल की नुक्लियस को डिस्कावर्ड करने वाले साइंटिस्ट कौन से अप्शन में है रुडॉल्फ विर्चो रॉबर्ट हुक रॉबर्ट ब्राउन एंड स्वान तो अपना राइट आं अब 40 सबसे पहले अपने को पता होना अच्छी कि 40S किसकी सब यूनिट होती है राइबोजॉम टू टाइप की होते हैं एक तो थार्टी होती है और एक फिफ्टी एस नेक्स्ट है इसमें आ जाएगा एक तो 60S और 40 तो 40 की सब यूनिट पूछ रहा है तो राइट आंस्वर कौंड सा जाने वाड़ा है अपने दिद्र देखो फर्स्ट ऑप्सन में आगे 60S और आरेनी सेकेंड आता है डाता है ऐटीन एस आर आरेनी थारड है 20 एंड लास्ट में यह उप्सन चार उप्सन इन में से जो राइट आंस्वर जोगा अपना वह थाएट इन एस आर आरेनी राइट आंस्वर ठीक है नेक्स्ट अगला क्योंशन है एपो-mixis किसके गठन को संदर्वित करता है एपो-mixis मतलब किसको रेफर्ट करते है थो एपो-mixis refer to formation of फॉर्स्ट है एंडोस्प्रम, seed, embryo and fruit तो दो एपो-mixis मतलब डाइरेक्ट लिसमें क्या होता है कि without embryo seed formation सिधी से बाद बिना ब्रून का बीज तो बीज इसका अपना राइट दाएंश चे फ्रेंगा और नाइक्स कीओशन के बारे में बहुत ही सांधार सा क्योंशन जब करना क्लास में रहते ते थे तो बहुत बाहर उसको आहे पना तो भारत में पारेस्थिति की आजनक तो फो इ स्थेकल यूजिन ओडम माइस स्वामीनात्र तो भारती इक उकलोजी का फादर पूछ रहा है तो भारती से प्रत से विक्सित होता है का मितलब होता है यहां से जर्मीनल लेर मतलब कि जब भी कोई सीशू परिवर्दन की अवस्ता सजियों में पाई जती है तो उसके दोरान तीन परत अपणे पास में पाई जती है जिसको अपन बोलते हैं एक को बोलेंगे एक्टोडर्म एक होती है अपने पास में मीजोडर्म और एक होती बiटा कौन सी एंडोडर्म सी परत से पूछ रहा है और पसे मीजोडर्म एक्टरॉडर्म एंड़डर्म पेरिडर्म तो सबसे पहले तो नोटो कोड का गेश्टूला से उद्भवन पूछ रहे तो उद्भवन जो आजाएगा वह आपना करते हैंग सब्सक्राइब के बारे में से Creation प्रोटोजय का उदहारन बात करें प्रोटोजय को अब पड़ रहे हैं हर防 सो क्योंती तो अपने क्सा प्रोटो ओंड ठाव तो प्रोटोजय में ऊहते हैं प्रोटोजय आता है यूगली में आता है और पलाज्म क्लिएंड घ्र टोरं तो क्या के रहा कि Dean में से कौंड लाट अब्रों का उदारन नहीं है नहीं पूछ रहे तो कौष्ट नहीं है बिटा अपने पास में और बेलिया वाला नहीं है कौन सा नहीं है और आभ लिया वाला तो यह क्योस whe बड़े ही अच्छे क्योंशन अपने पास में जय यह पेसलों प्रप्राफना रहा है नेक्स्त क्वेशन देखेंगे कि दिखो नुच्रिक्ट हुआ अब है नेक्साइंस धीकोक और मसंग्नुट यजो अपने पास में वह त्राइकोड्र महें क्या है डिलकिको है पूछ रहें कि अपर सबसे पास में अपर एक नियासीन अब लासानिक नाम है वाइटेमीन का जब अपने वाइटेमीन बी बी कॉंपलेक्स पढ़ाया था वहां पर अपने को बताया था नियासीन नियासीन की कमी निमन में से कौन सा लक्सन शो होता है नियासीन की कमी जब हो जाती है तो नियासीन की कमी के द्वारा कौन सा लक्सन या कौन सी बीमारी या कैसे कैसे symptoms अपने पास में शो होते हैं तो देखो डियरकाय की deficiency of niacin in food cases which of the following symptoms कौन से symptoms शो हो जाते हैं तो सबसे first of all पेला अगरा पेला इसको अपने दूसरी बास सामें local language में गंजा अपनी भी कह सकते हैं नेक्स्ट आता है A, B, O, परणाली Blood group system है अपना कौन साँ A, B, O system Blood group O is characterized by मतलब कि रक्त सम्मू O की मेन मुखे विसेस्ता क्या होती है मुखे विसेस्ता एक special characters पूछ रहा है इसमें तो देखो अपने पास में option में क्या क्या दे रखा है सबसे पहले antigen O की उपस्तिती दूसरा option दे रखा है antigen A और antigen B दोनों की उपस्तिती antigen A और antigen B दोनों की अनुपस्तिती antigen A और उपस्तिती तो अपने को पता है जब और अक्त सम्मू अपन पढ़ते हैं तो और अक्त सम्मू में क्या विसेस्ता होती है antigen अनुपस्तित antibody उपस्तित तो antigen A और antigen B ये दोनों ही क्या होते हैं बिटा अनुपस्तित होते हैं अपने पास में इसको बहुत बार डिसकुंशन किया है प्लांट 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 उन्हीं से लिए पसमें से उसी में से क्वेशन अपने पूछे गए हैं अगला देखो परिरंब में दर्डों तक दर्डों को क्या गएंगे स्कलरन काइमा में आर्द चंद्राकार आदे चांद की जैसी शरंचना पट्टियां पाई जाती है तो सेमी लूनर पैचेज ऑफ से इसकलरन का हैमा इन पैरि साइकल ह प्रजेंट किसमें प्रजेंट रहेगा इद्ध कार आ पाई जाती है अगला देखो next question है अपने पास में बिटा सबसे अधिक जीन जीनों की संख्या पूछ रहा है कौन से गुण सुत्र में सबसे ज्यादा जीन अपने पास में पाए जाते हैं तो देखो गुण सुत्रों में तो highest number of zine are found in सबसे ज्यादा जो जीन कौन से क्रोमोजों में प्रेजेंट रहेंगे आक्स क्रोमोजों में वाई में क्रोमोजों में क्रोमोजों सेकेंड में तो सबसे ज्यादा जो क्रोमोजों में क्रोमोजों नंबर फर्स्ट में गुण सुत देखा नमपर पिप्टीन एंसमें यह आगा अपकंव है को निमन में इसे कौन सिकन खाने योगय का नहीं कहाने वाली कर यह यथि की रफ़ू नहीं को च्राइब है यृख है नति कर नहीं कि प्ट सकते हैं अपर morals को काम में ले सकते हैं इस गेरिकस इसमें बहुत ज़्यादा टॉक्सीन की मात्रा पाई जाती है ट्रेफाइल्स को खा लेते हैं और अस्टिलागों यह रस्ट करता है इसको भी अपन क्या करते हैं आज के साथ में खा लेते हैं तो right answer जो होगा वह जाएगा अपना आगरिकस आगरिकस अगला क्यों यहिती है यह संब्सक्राइब को लिए कितनी बार आपने कंई करना पड़ेगा तो कितनी बार चलाने पर यह प्रक्रिया अपने पास में अगला जो क्योशन आ रहा है वह अपने पास में 17 संब रहतर की ओटना पाइन परटिंग में स är C9 कोन सी प्रक्रिया में अप्शन एھब सिखागर परधानतामें विलागन्मे या बॉल्टिंग में ब्र्व प्रक्रियार क्लैन जो होती है प्लांट इंड रेगोलेशन तो प्रोसेसिंग और बालटेंग वजा से किसकी वज़ते हैं बाल्टिंग की बजह से नेक्स आधा है ऑपना क्योशन टी टी सी ऑ का दूसरा नाम होता है उसको बोलते हैं अपने पास में देखो अंतर की बात करते हैं अपने पास में तो अंतर क्या दोनों का अंतर है ऑप्शन में पायरूविक एसिड है ग्लुकोज देर रखा है ग्लुकोज 1-6-डाइफोसपेट और एसिटाइल सी ओए तो राइट आंसर जो जाएगा दोनों का बीच का जो अंतर होता है वह अपने पास में एसिटाइल सी ओए एसिटाइल को एंजाइम ए नैक्स्ट क्योशन आ गया एक युगमक एक युगमक गेमिट के अंदर एक युगमक किसको कंटेन करता है एक जीन के दो एलिल एक जीन के एक एलिल एक जीन के सभी एलिल या कोई एलिल नहीं तो एक जो युगमक होता है वह हमेशा एक जीन के अवल एक एलिल को कंटेन करता है किसको एक एलिल को कंटेन करता है अगला क्योशन नेक्स लागा है हानी बी की डोकर सब्ष्थ है सब मादुमक्ख्रीशंगी के चघमी वरकर बूर्कर बी जब अपने पंधे नियम्यू मकंफी में सरम व्राजन जातिओं का व्र्वाजन तब वहां पर क्या पढ़ था कि वरकर बी का जो काम होता है वरकर बीच होती हुती रहां जमादा वेका निय्क्च फो एक बंद माधा एं spermatocyte ओमें द्वुत्य की 사 pulley द्वारा कितने च्यक्ते को पता है एक एक spermatoocy hype के बारे में बात कर रहे है जो है इसमें काउनका आप्शन है 12 14 24 आंड़ाणू वरां बारा अंड़ाणू और 24 आंड़ा तो जब यह परक्रिया आर्फीस तंधरियों में 12 ड्यची एक स्प्रमेटो साइट से चार बनेंगे लेकिन एक दुखेंकि इसप्रमेटो साइट होता है उससे दो सुक्राण में बनते हैं और पने पास में ड्युट्य और साइट से एक अंडे को बनता है तो अपने को तको तेक्स ट औमिकली और कोन सा होता है कि टेक्सिमर के बारे में बात करेंगे अब इस बात करते हैं तो नेक्स्ट जो है अपना इधर देखो की टैक्सोनोमी लिएक का सही करम नाइट सिक्वेंस पूच रहा है कि सका स्वेटर टैक्सोनोमी प्रक्रियें परजाती जीन परिवार व्यम्स विबाजन जब अपड़ रहे थे तो यह दो आपको बताए तक टैक्स चुन अंगला क्योंट वह है निमल लिखे निक नूप से ABA के समान होता है अब ABA क्या है बटा यह है पादप हार्मोन क्या है पादप हार्मोन अब इस पादप हार्मोन के बारे में इसको ABA को अपन स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं किसके समान यह है इसकी समानता दर्शाइगी है तो which of the following is chemically identically to ABA प्सक्राइब चैसिग 7 तो जाएगा अप्राइड इरेत्रेल दॉर मीन और क्योणु कौन वजा प्रिछे समान होता अगले विए अगले के बार सनकी मी बात करेंगे तो अगला जो देखो अपना कॉशन नमबर 25 को नमबर 25 के बारे में चर्चाएं करेंगे तो पर कॉशन नमर 25 देखो बढ़ा क्या रहा कि निम लिखित में से किस फाइलम के जनतों में गुहा पाई जाती है गुहा मतलब के वीटी पूछ रहा है बोडी के वीटी के निमल ओवीच ओफ में इसमें उस्ताइड नहीं ओती है ना स्ट्रेट में होती जल उख्म जियों के साथ पूरू उपचार करने की प्रक्रया जो जूट में फाइबर बंडलो को ककेंद हें लगे क्या किया रहा है वंदा कि जूट से पाइबर तंतु अलग करने की प्रक्रिया यह को निधवal से थीला करती है क्या बोलेंगे रैटिंग तो रहा आउसर को दाएगा अपना रेटिंग नेक्सट बल्कुल बहुत शांदार सा चनय की फलि चिद के फ्टख कीट का वे ग्यानिक नाम तो जू बहुत शांदर इतना अच्छा पेपर आया है। बहुत शांदर पेपर है। देखो रहे। निमन लिखित में से कौन सा सही सुम्मेलित है मतलब राइट सिक्वेंस विच ओफ दे फॉलविंग इस करेक्टली मैज्ड हुमर बींग से होमो हमो इस्पीसीज दे रहा है सेपियंस होती इस्पीसीज और लएन की पैंथे रहा है यह भी क्या होता है बटा जीनस होता है केट फेलिस फेलिस क्या होगा जीनस तो बिल्ली का जीनस होता है वह होता है फेलिस होता है तो राइट सिक्वेंस पूछ रहा है सही सुम्मेलित पूछ रहा है तो राइट आंसर कौन से हो जाएगा बिल्ली फेलिस जीनस नेक्स्ट है इसनायू लिगामेंट लिगामेंट निमल पुल मैं होता है पॉलीम्रेज छेंज रियेक्शन तकनिकी में परियुक्त उरिक टक पॉलियमरेज बोलते होंडंक सां tai पॉलिम्रेज का स्रोत पॉलिम्रेज के जू जो स्रोत को प्ना लेते हैं ऑच по से प्राप्त करते हैं और यह आपको बताए भी तकि गरम जल के जरनोमिया दिखतर पाया जाता है अगला देखो नेक्स्ट के बारे में बात करेंगे कि पीनियल गरंथी में मौजूद तो देखें कि कुछन को कि इदर देखेंगे कॉश्चन नमबर 31 तो क्यूसर नमबर 31 में देखेंगे बिटा पीनियल गरंती मौजूज होती है चांपने मस्तिक्स में और इसका है अगर मस्तिक्स पर सबसे जाए लिए मुख्य रूप से इसका situation point इसका पाया जाता है अगला बहुत इजी सा क्योशन है पोईसी दूसरा नाम ग्रेमीनी या घासकुल में पाया जाने वाला फल कौन सा है फल का परकार पूछ रहा है पॉम केपसूल सिलीकुला या केरियोपसिस तो पोईसिस में जो पोईसी फेमिल है अगला कियोशन जो है वह अपने पास में 33 लामबर के कियोश्टि और 33 के बारे में इट्राइकोगरमा परजती किस पर परजीवी है ट्राइकोगरमा यह किसके अउपर परजीव बातलब किसको अपने बहुत न काौने में काम करता है तो एग को लार्वा को निम्फ वा foundation को अंडे लार्वा निम्प या गरब तो इन में अपने चर्चाएं करेंगे तो सबसे पहले दिखो राइट आंसर ट्राइको गर्मा हमेशा और हमेशा परभावी परजीवी जो होता है वो अंडों के उपर परबक्सी के अंडों को खाने का काम है करता है ठीक है पिटा समझ म शर्क पादपों में पाई जाती है तो टेरीडवाइट या भी पादप मतलब की नहीं बनी होती है किसमें नहीं बणी होती है कायट इन की किसकी बणी होती है काईटीन की गूट आगला कोशन देखो कशंन नंबर अपन नेक्सट अb devoted कैसे वे नंबर के बारे में इदर देखेंगे बटा 34 के बाद में अगला जो क्योशन आएगा वो है क्योशन नंबर 35 कौन सा है क्योशन नंबर 35 पुस्प की डंठल को क्या कहते हैं जहां से पुस्प जिस भाग से जुड़ा रहता है दे स्टाक ओफ फ्लावर इस नौनेजे पैडिकल बोलते हैं पैटिय पैडिकल है पैडिकल है या इस्टिप्यूल है पुस्पाक से पैटियोल वरंत या इस्टिप्यूल तो पुस्प डंठल को वरंत के नाम से जाना जाता है किसके नाम से जाना जाता है वरंत के नाम से जिससे जुड़ा हुआ रहता है अगला आता है अधिकांस पोदों में स ततो है सुक्रोज गुलुकोज मेंनोज्या फ्रेक्टोज तो राइट आंसर जो जाएगा वह जाएगा सुक्रोज नाइक्स बात करते हैं अगला क्योशन देखेंगे बहुत ही शांदार और अच्छा क्योशन अपना वड़ा ला नाइक्स बहुत गजब का क्योशन दिया है यूनियोर्च टीन है अरे बटा देखोंगे इदर सब बचे कि यह पादप यह पादप हार्मोन यह पादप हार्मोन सिर्स परमुकता विनेमित करता है विच प्लाइंट होर्मोन रेगुलेट एपिकल डॉमिनेंसी इसको बड़िया तरीके से अपने नोट लगा करके लिखा होता है ऑप्सन में जिब्रेलिन साइटोकाइन और एपिकल डॉमिनेंसी सिर्स परभुत्वता को जो करने वाड़ा होता है वह होता है और जीन नेक्स राजाओ अगला क्योशन 38 निमन लिखित में से जड़ों के किस भाग को मूल रॉम भाग भी कहते हैं तो मूल रॉम मू विवरतन फंबंठ ऐसे बार हम न에क्स्ट के अजाऊँ जाओ झी अगला बात पर बात बात करेंगे इतना अच्छा पेपर है बहुत गजब का पेपर विण सेको मधुक्यों में नर मदुमक्य नर का जनम भी तेन पढ़ाय था आपको तब बताय कि घ्राइब मदुमक्य का जनम को कई से होता है मधुमक्य को दो प्रकार करके थे चुक्त और यह 2 निसेचित या पयोड़ने बन रहा था और ड्रोन बनता है तो डरोन को पड़ कहते हैं तो राइट आंसर दो घाएग अपना अन्फर ताइल एग ऐनिसेशित अंडो से किनसे एनिसेशित अंडो से लास्ट बाई लोग माई बहुत अच्छा अभी दो-चार दिन पहले चर्चा में आया था आपने और ब किस योग्यता द्वारा होता है तो एरित्रब्लास्टोसिस फिटेलिस अक्योर डू टू दै इनकंपापिलिटी कौन सी प्रक्रिया होती है तो आंसर तुम्हें अच्छे से पता है बहुत बढ़ी अतरीके से पता है फिर भी देखो इदर आरेच पोजिटीव माता वे आरेच नेगेटीव तो धूसरा आरेच पोजिटीव माता वे रहत पोजिटीव नेगेटीव ब्रू और लास्ट ओप्सिन जो और पहारा रहा है वह उप्सित आररेच पोजिटीव डिया तुन गया है तो था अपना ये तो तो अपना ये वारेक केमिस्ट्री वाले सर आपको सौलवे कराएंगे तो वीडियो को लगातार सेर करते रहें दोस्तों को बताते रहें और आंसर अपने लगाते रहें बहुत अच्छा बहुत चांदर प्रगया आप लोगों का प्रगया आपको सौलवे करेंगे लोगों करेंगे नमस्कार साथियूँ थापका शिवाले के इस डिजिशल प्लेटफॉर्म पार तो आज हम शुरू करें इसकंदर केमिस्ट्री का जो जेट का पेपर वा था उसको अपन कंट्यूले आगे इसकंदर करेंगे इसकंदर दो-चार क्यूशन ऐसे थे थोड़ इसे डिफिकल्ट थे आपके लिए बाकी क्यूशन बहुत सिंपल थे परला जो जो कुशन आपके पास है एक गेशी मिस्ट्रण के अंदर एक गेशी मिस्ट्रण में वजन के अनुसार एक अनुपात चार के अनुपात में ओक्शिजन लिए रखा जो आपको यह बताना इसके अंदर की अनुपात की संख्या कितनी होगी यह 1 x 4 दियावा वजन के अनुसार वेट के कोडिंग तो अगर आप इसका मास इसका अगर आप मानते हो तो नाइट्रोजन का मानना पढ़ेगा आपको 4 M तो जब आप इसके अंदर मोलो की संक्या निकालोगे तो मोल जब आप नाइट्रोजन के निकालोगे नाइट्रोजन के मोल आएंगे आपके पास 4m divided by 28 और इसी प्रकास से और जब आपके पास पूछा है उतने इनके नोगा नुपात होगा तो आप इन दोनों का रेश्यों निकालोगे पहले पूछा उसके नाइट्रोजन का मलब अभाई 32 और नीचे आपके पास 4m by आपके पास 28 तो आपके पास आंसर आजाएगा एक बटा बत्तीज अनुपात आपके पास आपके पास कितना घाएगा उपर चला जाएगा 28 और नीचे रह जाएगा आपके पास 4 तो आपके पास 32 स्टेल आपके पास 5.6 लिटर गेस स्टिपी के ऊपर और उसका वजन दियावा है आट ग्राम आपको यह बताना है कि इस गेस का वेपर देनशिटी वाष् यह होता आपके पास molecular weight divided by आपके पास में टू यह होती है तो अगर आपके पास पांच पॉंट च्छा लिट्र केस का वोल्यूम आपके पास बाहर जो है वह आठ ग्राम है तो मैं अगर बात करना चाहूं कि 20.4 रिट्र आपके पास कितना घ्राम ओगा चेंग पांच पॉंट चाहिंटर अगर आपके पास आठ ग्राम है इसका मलब 25.4 ऐनदर कितनी होगी यह 8 डिवाइड वाइड वाइड पाउनट 620 पॉंट में जब सोल करोगे आप इसको तो आएका के पास 32 ग्राम 32 ग्राम जो इसका मूलर Mac आया है और मॉललर माश ये मोल्लो क्वेट टू करोगे सलए जाएग आपके पास 16 इसका नेस की ऊपर मैथयन दिवये एदिन दिया है आपको इसके तरह परusta कि इंगली इस परसद करेक्टर पास वह कितना आपके पास तो हो सिझो है वह आपके पास CH 4 होता है जिसमें संक्रण आपके पास asan-पैस nbows लगे में संग्रन परसेंट कर दूसरा आपके पास इत motion a Яव नहीं ह dive पास CH hybridization SP संक्रण इसका 50% option पहला विल्कुल सही है एच हो प्यों 3-2 खुबार बताए आपको एक्जाम से पहले भी कि इसके उपर 101 परसेंट क्यूशन आयेगा इसके उपर 101 परसेंट ऐसा क्यूशन आयेगा और क्यूशन आया है एच हो प्यों 3-2 इसका सायुगमी अमल बता है तो मैंने कहा था कि जब आपसे पूछे इसका conjugate acid क्या होगा सायुगमी अमल तो हमें यह सोचना है इसका मतलब खुद क्या है यह बेस और बेस का काम होता है प्रोटोन एक्सेप्ट करने का एच प्लस लेने का तो यह प्रोटोन जब लेगा आपके पास तो यह बना जाए है कि सविक्या होगा बेसिक होगा यहां होगा तो आप इसने इसको पहले और करें नॉर्म लइटी में t में इसको करूंगा तो normality first relation Al Пр आपके पासंग और पास्त हैं values वीवन करोगे आप लोग जिरो पॉंट चार को सोचितों आपके पास आएगा आपके पास 40 और एंटु वीटु जब आपके पास आएगा 20 चारीस किसका आया एसीड का इसका मतलब दोनों को जब मिलाओगे तो सोलुशन का जो नेचर होगा वो एसीडिक होगा पहला उप्षिन बिल्गुल सही है इसका आगे हैं पॉटिशन के साथ देखो यह जो आपके पास क्यूशन है यह क्यूशन आपके पास सॉलिड क्यूशन आ रहा है पिसली बार भी आया था यहां पर लिखावा या लिखावा आपके पास सरीर आपके पास केंद्रित यहां पर लिखावा सरीर केंद्रित सरीर केंद्रित का मतलब होता है काई केंद्रित काई केंद्रित बी सीसी और बता दू पोटेशियम का जो इस्ट् सेलबस का पार्ट नहीं ता यह कुशन यह सोडी डिस्टेश से आया हुआ है नेस्ट टुशन के ओपर चलते हैं अगला जो कुशन है जिसके अंदर इथर का फॉर्मेशन हो रहा है और इतर का फॉर्मेशन किसे हो रहा है यह आपके पास सोडी में तोकसाइड और एथिल ब्र कार दिये इसका नाम है विलियम संसलेशन नेक्स कुशन के ऊपर चलते हैं यह कुशन थोड़ा सापके लिए टफ था मैं मानता हूं इस चीज को यह जो कुशन है और एक जो पहले बताया वह आपकी सिलिबस का पार्ट नहीं ता यह जो कुशन है वह थोड़ा सापके पास आपके पूछा को दीदुर ऑगूंड आगून वह कीसका होगा इसका जो राइट टांसफर जाएगा वा उपशन आपके पास पूंसा जाएगा इस Kelly इंदर भर जाएगा इसका राइट आज्वशनाम के पास को भर जाएगा दो नमबर इसका जो राइट आंस्पर वो दोनों बर जाएगा यह जो क्यूशन है मैंने कई बार क्लास्रूम में बोला और लगबग लगबग मैंने है ना इस क्यूशन को एक्जाम के क्लास्रूम और क्लास के अंदर कहीं बार बताया कि एक्षिं पर अथिशन करना है एक्षिंदी डियड कडियं काइड कपा से तो पिछब है प्लस और मैसिन और यह हमाइनस घर करता और अधिशन होटा यह जो एडिशन है यह है नूट Давай एडिशन ट्रीशन ना अभी eerियान यह यह यहां लिखावा है ना नुकलियोफिलिक आपके पास जोड़ इंगलिस के अंदर पढ़ना बहुत आसान था क्योंकि कहीं हिंदी के अंदर आपको इंगलिस में देखना चाहिए था लिखावा है नुकलियोफिलिक एडिशन रियक्शन तो राइट आपके आपके पास पैने ट्रोथियन राइट आंस पर जाएगा ऑफ्शन नमबर तीन आगे लिखावा है आपके पास पढ़िए इसके अंदर आगे लिखावा है कि यदि मिट्टी को पुने चारी मिट्टी को पुने प्राप्त किया जाता है तो उसके लिए लिखावा है पहला उप्शन जो है वो इसके अंदर आपके पास पहला उप्शन पहला उप्शन जो आपके पास मिट्टी को चारी क पोसुर जुजाएगा जिप्शम को आपके पास मर्दा सोधन के रूप में प्रयोग करके आपके पास एकनि स्टी नुमर आपके पास olması 11 द्री फूरे ने विच्ज के उपर चलते हैं अगला गे सस्ट आ अपनी पास ने कर दो prawdrav कि में बहने जो है तोड़ा साथ क्यूशन नुम्बर बारा पर देखे आप हाँ अब बिल्कुल क्लिर दिख रहा होगा आपको क्यूशन नुम्बर बारा यदि मिट्टी का पी एच इसमें तरहाई टांसर जाएगा आपके पास जिपसम को मर्दा संसोदन की रूप में प्रियोग करना आपके पास बारा पे यदि मिट्टी का पी एच आट पॉइंट पांस से ज्यादा हो जाता है तो पोदी की ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा तो इसका राइट आंसर जाएगा पोसक तत्यों का आउश्योशन कम हो जाएगा ऑप्शन नुम्बर एक आगे वाली क्यूशन पर चलते हैं फिर से कमिस्टी का क्यूशन आया थ प्लस पांच होता है तो आप देखिए लिखाया हुआ है और जब आप निकालोगे क्लोरीन को अक्समानों के प्लस एक एक से और ऑक्षिन का माइनस से इकवर टो जीरो तो एक सिक्वर टू प्लस पांच ऑप्शन नुम्र तीन जो ही इसका राइट आंसर होगा एक सी एप स और एक लोन पेर आगया टोटल साथ हो गए मतलब सिग्मा बॉंड और लोन पेर को काउंट गया तो टोटल नूम्बर आपके पास साथ आया और साथ जब आता है तो आईपडाइशन हो जाता है SP3D3 कि फास्पोरस की आगे वाले किशन के अंदर अपने पास कि फास्पोरस की परमानुकता आपको बतानी है फास्पोरस की परमानुकता हमें बतानी है कई लिखाया वाह यह अपनी जो ऑफलंग लास होती है उसके अंदरी लिखाया वाह फास्पोरस की परमानुकता जब थ्रिमोडाइनमिक्स पड़ा जाती है तो वहां में लिखाया था एक फास्फोर्स वह के वह पास्फोर की तो आपके पास पास्फोर शॉस्ट करने के लिए प्रक्रम का नाम मांड प्रक्रम था मांड प्रक्रम के अंदर कार्वोन आपके पास जो कार्वन मोनोक्साइड है वह काम में ली जाती है ऑप्षन नमबर दो जो है वह बिल्कुल ट्रांसवर है नेक्स फूशन के ऊपर चलते हैं यह डेफिनेशन कि सीधी लिखाई वह एक फेरी चलोराइड को अगर उसका अवक्षे बन चुका और उसे फिर से आपको को प्राफ्थ करना है तो किसी भी अवक्षे से फिर से को प्राफ्थ करनी का जो मैथड है उसको बोलते हैं पैप्टाइजेशन पैप्टिक नमबर जो है आपके पास त पेपर था अब तक का सबसे बेस्ट पेपर मानता हूं इसके अंदर पिछली बार से तो अच्छा है इसका लेवल की बार वाड़ पेपर का अंतिम इलेक्ट्रों की चार क्वांटम संक्या लिखावा है इसका मलब यह एलिमेंट जो है आपको बताना है इसके अंदर देखो यह जो गुरूप है वह आपके पास अगल बगल में आपके पास सेम आ रहे हैं और जब यह दोनों सेम आ है नइड न मलब यह जो गुरूप आपके पास आ रहा है वह आपके पास आफ मुंबन और एक जो वह इल्का बिल्कुल आपके पास बीस्टे शायेंगें तो यहां लिखावा आपके पास मुद्सिख, वह वह भी शानदार क्विस्रों आपके पास इस कुशन के अंदर अगर आप देखोगे तो यहां लिखावा आपके पास ALCL3 ALCL3 की उपस्तिति में ने ने मिथाल क्लॉराइड यह आपके पास है मिथाल क्लॉराइड है CS3 CL CS3 आपके पास CL और यह बेंजिन है बेंजिन के साथ किरिया करके क्या बनाएगा यह CS3 CL यहां से यह जो CS3 है वो बेंजिन के उपर आएगा और यहां पर यह बन जाएगा आपके पास CS3 टोलूइन टोलूइन इसका बिल्कुर क्रेक्ट आंसर होगा कौन सा खनीज अमलिये प्रस्तितियों में उपलाबद नहीं है शांदर कुशन है कौन सा खनीज अमलिये प्रस्तितियों में उपलाबद नहीं है इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा मोली बढ़ेनम यह भी एग्रिकल्चार कैमIST- के मैं है मोली बढ़ेनम निन में से कौन सा एक गेर विस्तारित्मिटिक नीज है उसका नाहम आपके पास है इलाइट है नेक्स क्यूशन के ऊपर चलते हैं कि अगला जो क्यूशन आप से पूछ रहा है इसके अंदर अगला क्यूशन आपके पास है कि छेग्पास आऔर लुकी संख्या बतानी यहिंए जह ग्राम कार्बनलंगें आपको मोलो की संख्या नहीं है आए था छ ईएक वेट आपको मोलूक्लर वेट मोलिक्लर वेट करबन का बारा युट होता है तो और वेट आपको गिवन के इंदर सिक्स ग्राम तो सिक्स बाइट वर जब आप करोगे तो 0.5 आपके पास आएगा बहुत आसाम क्यूशन है निकल का प्रमणू करमांग अगर 28 है तो इसका एक चलते हैं सही क्या और इसके अदर सबसे आदा पूरी प्रेडि ड्यवलमेंट फ्लोरीन की चार होती है और क्लोरीन और नाइट्रोजन इसके बाद क्लोरीन और उसके बाद आपके पास ब्रोमीन और और दो जो है इसक्योषन और बिल्कुल ट्राइट डांपवर होगा में के ऊपर चलते हैं अगला दोच्जोचर अगले लिए के अंदर पूछ रहा है कि कि किसकी आकरती आप के पास पिरमीडी हैं बेल फिर कम उते हैं पहले चीज तो आपको बता एंधिय को आपके पास कब Leaving पिरामीडिये पिरामीडिये जब हाइविडाइजिशन संक्रण SP3 ओता और एक लोन पेर वहां परजेंड होता है PCL3 के साथ एसा ही हो रहा है यह PCL3 है यह फासफोरस क्लोरीन क्लोरीन और यह क्लोरीन और यहां लोन पेर है तो इसकी जो आकरती है वह आपके पास पिरामीडिये हैं पिरामीडर एनस त्री अमोनिया का भी आया था पिछली बार क्यूशन उसके अंदर भी ऐसा ही था नेश्ट क्यूशन है शियर्टो में क्लोरीन का ओक्षिडेशन नमबर कितना है तो आप आसानी से निकाल सकते हो दो एक्स माइनस का 14 नहां देख पा रहे हो एक दो क्यूशन के लाव सारे के सारे क्यूशन से आपके नोट्स के अंदर से हुब हूब आपको मिल जाएंगे यह लिखाया हुआ है कि चुने के पानी के अंदर जब पानी डाला जाता है तो अभी ग्रिया कौन सी होती है यह आपके पास बिना और इसके नदर पानी डालोगे तो केल्शियम हाइड्रोक्षाइड बनेगा और इसका नाम होता बिना बुजा चुना और यह होता बुजा हुआ चुना तो नीचे यह कुशन लिखावा आगे दुआर से बस थोड़ा जागरी आपको पता होता है तो नीचे वाला भी बिल में पाली बुपर viruses बाधि मातरां पाये जानी वाला टत्व की बात करता है तो कि उसके बाद आता है सिलीकॉन उसके आता है एलिमिनियुम और फिर 4 निमर पे आता है iro empire दातू पूचता है तो अधाक्र पूचा इसका महला बुभर पतवर पते सो और बरमांड के कि अगला जो क्यूशन है कि एक मिन्ट ना आपको विजलाइज दंग से हो जाए इसलिए थोड़ा साइस को न इस्क्रीन के ऊपर सेट कर देते हैं यह अब ठीक दिख रहा है कि आगे में से सबसे अधा हमल लिए अधा है यह की नंबर जो है इसके अंदर ये फ्लोरी लगावाए इसके अंदर आपके पास दो फ्लोरी लगी एवह के लिए उस्टूरीद यह वापके पास एगा सी डॉबलो एच और यह सी एच यह एफ और यह आपके पास है फ्लोरीन का माइनस याफ जितना ज्यादा होता है टूर्प फ्लोरीन के माइने साइफेक्ट लगेंगे इसका मलब ऑप्शन नुम्पर च्यार जो है इसका बिल्कुल क्रेक्ट टांसफर होगा नेस्ट कुशन के उपर चलते हैं बेंजोई के सिद संद्र और संद्र च्यार के साथ किरिया करके क्या देता है आपके पास नाइट्रिशन डियक्शन एक तरी की से बोल सकते हैं आप इसको जब आपके पास बेंजोई के साथ रिक्शन करेगा तो यहां पर आपकर जूड़ेगा लेकिन यह सी डबलो आइच का माइनस का एम एफेक्ट ह होता है इसका मतलब यह आपके पास मेटा निर्देशी होता है मेटा निर्देशी मोट्स के लिकुलat के अंदर आप का मुलानुपातिशूतर क्या होगा थोड़ा सा के रूगुलेशन वाला सासा कूशन था ऑफशन नusta नवर तीन जो है वह इसका राइट अंसर होगा तो हो सकता आपसे कूशन थोड़ा छूट गया हो बाकि सारे जो है एक दो कुछिशन को छोड़ दिया जाए तो सारे कुछिशन बिलकुल आसान है ठोड़ इसे कॉंसिप्चुल टाइप के धेरी के साथ आपको हर क्यूशन को पढ़ना था अगले कुछिन की ऊपर अगर आप चलते हो तो नेक्स कुछिशन जो है नेक्स फूशन आपके के पास है यहां ही अगर आन वराबर दो और वराबर एक के सभी और में फिट हो कि अधान बराबर दो और ए लबर यह लिखावा है तो आफ समझ गए। ओंगे लगावर एक का मतलब होता पीश अब सेल और सबसेल में अधिक्तम कितने एलेक्टों आते हैं आपके पास छे कौनचा एक रेडॉक्ष भीगिरिया नहीं है मतलब ऑक्षिडेशन और रेडॉक्षिकन और अप्चेन कौनसी रेक्शन में यहां नहीं हो रहा है केल्शियम कार्बोनेट को जो आप हीट करते हो तो यहां केल यहां प्लस दो यहां प्लस दो कार्बन का प्लस चार है और ओक्षियम का माइनस दो कहीं कुछ भी नहीं हुआ है इसका मदब पहला रिएक्षिन रेडॉक्ष रिक्षिन नहीं है नैस्टूशन के ऊपर चलते हैं पर्थम कोटी के विग्रियात 30 मिनिट के अंदर अगर 30% क प्लस दाना था फोर्मुला मैंने लिखा रहा है कि टी हाँ बराबर होता आपके पास जिरो पॉंट 693 अपोन आपके पास में के यह के में निकालना था और यहां पूट करना था के बराबर यह होता आपके पास 2.303 अपॉंट टी लॉग सो बटा सो माइनस का एक्स कुशन िस इस फॉर्मुली को भी लिखा रहा है जब अपनी ओपलन कलास होती है वह little e को लिखा रहा मैंने का कि इस सोड़र रिक्सन में से पर्संटेज वाले पूछे जाते हैं और यहीं हुआ कि परसंटेज वाला कुशन कुशन यहां पर आपके पास एक्जाम के अंदर आया है यहां जब आप 30% रखोगे और यहां से जब के निकाल करें टी का मान 30 मिनिट दिया वा यहां रखकर के चिए का मान निकाल के अगर यहां पूट करते हो तो आपके आंस्वर आएगा थाओन पॉइंट दो मिनट इस क्यूशन का राइट आंस्वर होगा आगे वाले क्यूशन की बात करते हैं पोलीमर बार बार रहा अबकी बार एक चीज दूरू देखने को मिली कि अबकी बार मेडिशन वाला चेप्टर था उस दि आप इंग्लिश के अंदर पढ़ते तो वह अच्छे से आपको समझा जाता कंडेंशेशन पॉलिम्राइजेशन संगनन बहुलीकरण से किसका निर्मान होता है मैंने कहा था कि PVC पॉलीथीन पॉलिस्टाइरीन यह सब योगात्म बहुलीकरण से एडिशन पॉलिम्राइजे से कौन सा मिट्टी में उस्तम बायोमास देता है तो कौन सा मिट्टी के अंदर उस्तम बायोमास देता है यह हमें बताना है तो क्यूशन बिल्कुल आसान है क्यूशन में आंसर जो है वह बिल्कुल है आपके पास कवक फंजाई आपके पास होगा नेक्स क्यूशन आपके पास गुण चारीस नमबर का जो है गुण चारीस नमबर अंदर यह बताना आपको कि एक ऐसी मिट्टी जिसका पी एच आर्टपॉन 5 से कम और इसी आपके पास 4% 4 से जाधा हो तो आपको बताना कि संत्रब तवस्ता में हो कहलाती है कब जब आपके पास यह मिट्टी आपके पास लमणी में मिट्टी इस सीरीज का लास्ट जो क्यूशन है लास्ट क्यूशन देखते हैं लास्ट क्यूशन है इसका आपके पास यह देखें कौन सा उर्वरक मिट्टी में अमलता पेदा करता है अब बहुत आसान ताथ जो यह हलाएं की क्यूशन अग्रिकल्टर के मिस् और यह वीक बेस दुरबल चार और स्ट्रोंग एसीड से बना हुआ है इसका मतलब वीक बेस और स्ट्रोंग एसीड से बनावा है तो एसीड यह देगा आपके पास अमोनियम सल्फेड यह अपनी केमेस्ट्री के आपके पास 40-40 कुछिशन अपने कवर कर लिए हैं पेपर के अंदर दो या तीन कुछिशन जरूर ऐसे हैं जो आपको कंफिजन में डाल सकते हैं तो दिद्दुर आगुन वाला एक आपके पास मुलानुपाति शुत्र वाला कईयों को मैंने हालां की कई बेच में पढ़ा दिया था एक के अंदर नहीं पढ़ है और नौ टेंशन रहें लगबग अप्रोक्सिमेट लगबग एवरेज लेवल के आप इस पेपर को बिल्कुल इस नहीं कह सकते और टब भी नहीं कह सकते मोडरेट लेवल का पेपर है और यह अपनी केमेस्ट्री कम्टीट हो गया और अगली जो अपनी क्लास है वो फिज झाल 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 पूंड पी उता है पीकुल तो लिखा जाता आपके पास रूट आफ टू एम एंड़ी का मतलब यहां इनर्जी है जो यहां बता हुए का इनर्जी ऑप्शन नमबर तीन इस क्यूशन का बिल्कुल राइट आंसर होगा आप्शन नमबर तीन जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा है ना नेक्स क्यूशन के उपर चलते हैं चंद्रमा चंद्रमा की उपर क्या होता देखो देखो अर्थ की उपर जैसे नौर्थ पॉल और साउथ पॉल ठीक इस प्रकार से चंद्रमा की उपर नौर्थ होता है इसके ओपर कोई आपके पास चंबा की चतर नहीं होता है तो दियान रखना अपर इस चीज को नेक्स के ओपर चलते हैं अगला जो भी सिसके उपर अगले क्योंड की उपर के चलते हैं सेकरिंड नूबर था कि एस संस पर देखिए कि यह दिए भो भर जो कुछण है एक बहुतिक आपके पास राज़ी एक्स को तीन अन्य बहुत राष्य ए-b-方 एक्रें तो एक्स ब्राबर यह लिखावा रासी तो आपको एक्स केंद्र प्रतिशत तुरूटी वक्त करनी है बतानी है तो एक्स केंद्र अगर आपको प्रतिशत तुरूटी बतानी है तो बहुत आसान है एक्स परावर जब यह लिख दिया जाए एक्स ब्रावर आपके पास a b square upon c जब आप इसमें delta x by x पर्तिशत true t delta a y a plus का 2 delta b by b plus का delta c y c true tia अमेशा जुड़ती है दोस्तो true tia जो है अमेशा जुड़ती है गड़ती नहीं है तो minus का delta c y c नहीं लिखना है plus में लिखना है तो यहां रखना delta a y a की जगा आपके पास दियावा इस question के अंदर कितना आपके पास 4% 2% और 3% तो 4 plus का 2 into 2 plus का 3 तो 4 plus आपके पास 4 plus का 3 आपके पास 11% true tia जाएगी इसके अंदर एक आपके पास 1 cm की पट्टी है और इसका परतनांग जो है 1.5 दियावा है तो बताओ कि इसके अंदर पतांतर कितना उतन हो जाएगा डेल्टा आक्स जो है इस पट्टी की वज़े से वो आएगा म्यू माइनस का 1 इंट्व आपके पास में t जब म्यू की वैल्यू 1.5 आप रखोगे इसके अंदर आप टी का वैल्यू 1 cm की में रखोगे तो आइसर नंबर एक जोह है वह आपके पास आएगा जिरोCont 0015 आपके पास मिटर में अगरेक्स की उपर जब चलते हैं कुछी नंबर पाच जो है उसको अपन डिसकस करते हैं कि नंबर पाच अ कि यूशन नबर 5 को देखते हैं एक मिनट यह देख लीजिए कुछ नबर 5 में दे रखा है कि यदि लाल रंग के प्रकास शुरोत को बेंगनी रंग के प्रकास रोट से बदल दिया जाए तो विवर्तन सवरूप में क्या परिवर्तन आएगा अगर या लेमडा आपके पास क रंग की ज्यादा होती है और बेंगनी रंग की कम होती है तो विवर्तन सवरूप जो आपका आ रहा है डिफ्रेंशेशन पैटर्न वह आपके पास सिकूट जाएगा कॉंट्रेक्शन उसके इंदर आजाएगा तो ऑप्शन नमबर तीन इसका राइट अंस्वर्ण पर किस आप मान पर सेल्शेश और फाइट पेमाने समान होते हैं मैं आपको मदा देता हूं रिलेशन होता है सी बटा पांच और एफ माइनस का 32 बटा आपके पास नो सी की जगह आप फूट करोगे तो आपके पास वेल्यू निकड़कर आएगी माइनस का 40 क्योंकि यह बोड़ र सेंटिग्रेडर पर 50 गराम वरप आपके पास है और 80C कि पचास गराम पानी के साथ इसको मिलाया जाता है तो मिश्ण का अंतिम्त आपमान कितना होगा इस कुछान का आपके पास जीरू डिग्री है एगला क्योंकर शलते हैं अगला जो क्योंकर आपना वह यह हैं कि चालन गतिशिलता के पुदों में अनुगमान वेग डिप्ट वेलोसिटी को आपको वेक्ट करना है अब डिप्ट वेलोसिटी जो है वो प्रोपोर्शनल ओती है आपके पास e के और वीडी इकवर टू निकल करका आता है यहां से आपके पास म्यूवी म्यूव होती है मॉबिलिटी गति सीलता और यह विदू छेतर है दोनों में रिलेशन एक नंबर बिल्कुल सही होगा नेक्स वूशन की बात करें आपसे पूछ रहा कि कोई किड़ा एक वर्ती एक हांचे में जिसका तिरजा दी हुई है इसमें फस गया है तो आप आप के पास 7 सकी यहीं तो होगा और मैं आपको बता दूं तवरन यह बराबर होता है ओमेगा शक आर आपके पास इसके अदर abyके पास कितना आ जाएगा टूपाइ अपविन आपके पास केपिटल T का स्कुैर इंटू आपके पास में तो जब आप इसके अंदर तूपाई टी किजिए तो बटा साथ जब आप पूट करोगे और आरकी जिए बारा सेंटिमिटर तो आपके पास आंसो निकलकर गया दो पॉंट तीन सेंटिमिटर पर सेकंड स्कॉर सथियर का मिलान करना है नेक्स्ट कुशिण के अंदर से जोड़े का मिलान करना है तो अपके पास मिलते हैं तो आपके पास गामा फोटोन जनेरेट होता है तो कामा फोटन बिल्कुल सही है परकास में प्रभाव अल्ट्रा वोलेट रेज जो होती है प्राभेगनी किया गया था इसको देखा गया था तो प्राभेगनी कियों का आपके पास फोटो एलेक्टरी इफेक्ट जो हैं वो अच्छे से मैजर कर लेते हो अगर आपके पास गुर्ट्वे तवरन जी हूँ पर्त्वी की सता पर गुर्त्वे तवरन जी है एम द्रेवान की वस्तु को पर्त्वी की सताय से परत्वी की त्रिजा था is इस क्यूशन का जो राई टांस्फर था वो है MGR आपके पास में 4 कौन सी यांत्रिक तरंगे नहीं है यांत्रिक तरंग है जो माध्यम की उपर डिपेंड करती है तो दोनी तरंगे ऐसी है जो माध्यम की उपर डिपेंड करती है राई टांस्फर आपके पास चार नेक्स्ट के बात करोगे क्यूशन नमर 13 की फिर से रिपीट हो गया कोई दिकत नहीं है वापिस आ जाएगा फिर से वो क्यूशन से अपने पास रिपीट हो गया है न उनको मैं उपपर निकार रहा हूँ अगला यो अपना क्यूशन है इसके अंदर बारा नमबर का क्यूशन हो गया था अपना अगला है तेरा नमबर का क्यूशन यह आ गया अपने सामने आपने दर्यमान का एक पिंट 36 से 30 डिगरी के कौन के उपर वी वेक से फेका जाता है तो दर्यमान तो उसी दर्यमान का दूसरा पिंट बी 36 से साथ डिगरी के कौन के उपर फेका जाता है समान गति से तो ए और व की 36 दूरिया मतलब प्रास आपको बतानी है मैं आपको बता दू प्यूशन बहुत लोजिकल वाला है इतना सा लोजिक था इसके अंदर एक फेका जारा है 60 के उपर और एक फेका जारा है आपके पा प्रास जो है वह आपके पास समान रहती है दोनों के 36 प्रास समान होगे प्रहुशन अपने पास इसके इंदर लगा रहा है तो कशे तिर्या 1% अगर कम कर दी जाए तो गती में क्या होगा तो हमें पता होता है और विलोसिटी जो होती है वो होती है रूट जी एम आपके पास में आर अब प्रतिशत प्रिवर्तन एक परसंट दिया गया है तो मैं लिख सकता हूं कि वी जिरो प्रपोर्शनल टू आपके पास रूट आर और डेल्टा वी वाई वी आपके पास अगर बात करोगे तो माइनस का वन बाई टू डेल्टा आर अपॉन आर में रिखूंगा यह लिख के ऊपर चलते हैं अच्छा क्यों अगला भी लाव तो है एक अलफा करन और एक प्रोटोन को विराम सिक्षवान विवहंतर पर तवरिद किया जाता है तो उसका अंतिम वेक का अनुपात ग्याद कीजिए एक अलफा करना और एक प्रोटोन ध्यान से समझना यह अलफा कर आ अर यह आपके पास एक प्रोटोन है प्रोटोन का और चार्स एकड़न पर देखता हूँ इसके उपर आवेश टूई होता अगर इसका माश्ँ में है प्रोटोन से फोटॉंस होता है मास अगर हैं तो इसका हो जाएगा 4m आपको यह पूछा गया है कि अन्तिम बेगों का अनुपात कितना होगा इनका तो मैं आपको बता हूं कि पीक वल्टो आपके पास होता है रूट टू यहां से अगर आपके पास में वीटू तो आपके पास निकल कर आएगा पता है कितना यहां से सिधा आप देख सकते हों सेकर कटेगा तो यह बच जाएगा तो वी प्रपॉर्ट्ट हो आपके पास उपके पास में एन यह तोो हुदा है आपके पास प्रोटोन का एम होगा अरो इसका फोर हो जाएगा दो यह आपके पास हो और उपर चार नीचे तो दो डिवाइड वाइड चार तो एक अनुपात आपके पास रूट दू इस कुशन का राइट आंसर होगा एक अनुपात रूट दू आगे वाले के उपर लिखावाई कुशन के अंदर एक लोलग है एमदरिवान का है और जो की एक मिटर लंबाई के लचले तार से लटकावा यह दितार का भंजन शामरते मलब टेंशन कितना वह सहन कर सकता है वह आपके पास टू एमजी के बराबर दिया हुआ है आपको यह था कि pendulum का कौनी विस्तापन कितना है pendulum का कोनी विस्तापन अगर बताना है तो बहुत आसान है यह आपके पास एक pendulum है इस तरीखे से रटका हुआ है इस द्रड़ादार से यहां था अभी यहां आ चुका है और यहां इसके निच्छे की और एमजी लगेगा यह एंगल आपक हैं जा थी दोनों आपके पास सेमके सेांगे बरावर हो जायेंगे तोटी 10es टो भावर के पास में mg एफ जो कितना टेंशन कर सकता है 2mg cos of theta equal to mg mg से mg मर जाएगा तो cos theta बराबर आजाएगा आपके पास 1 बटा 2 मतलब theta बराबर आपके पास कितना आजाएगा सो यहाँ sin theta है ना यह cos theta है cos theta है आपके पास और यह थर sin theta है तो theta बराबर आपके पास आजाएगा 1 by 2 UK आपके पास बपड़ जाए के पास मेर मेर एक पास ऐसकर अपर चलते हैं घुन के आपने पास ब्सक्राइब मस्ओं선 इसमानते हुए यह लिखत आज depende में कि अनद में दाल अलब कि पास गुर्तवाकर्शन इस्तिती जुजा शुनने है तो परत्वी की तिरिजा के बराबर मुचाई से उपर उठाने पर सरीर को कितनी परतिशत उड़ा प्राप्त होती है यूइकुल टू होता आपके पास जी एम एम अपून आपके पास आर पहले की अर्थ सर्फेस की बात करू हूं तो यूएट सर्फेस जी केपिटल एम स्मोल एम अपून आर और यू अगर मैं बात करता हूं आपके पास टू आर हाइट की तो आपके पास हो जाएगा माइनस आगे ना जी एम एम अपून टू आर यह आपके पास हो जाएगी क्योंशने वोड़ा कितने परतिशत उ आपके पास टू आर पे अपॉन यूएट सर्फेस पे तो आएगा आपके पास 50 परसेंट और आपके पास चार है कि आगे वाला क्यूशन आपके पास है लाल और बेंगली रंगों के लिए दो पुंजों के आपके पास अलग लग उजारा जाता है और इनका प्रिजम कौन यह आपको दिया हुआ है साट डिग्री नियुंतम विचलन की स्तती में अपवर्थन कौन कितना होगा मैं आपको बता दू अपवर्थन कौन आर आपके पास होता है तो आपके पास निकालोगे तो आएगा आएगा आपके पास एबाइटू जिसके अंदर कहीं पर नहीं आ रहा है पुरतना इंडेक्स इसका मदलब दोनों रंगों के लिए कितना हो जाएगा तीस तीस डिग्री पहला उप्शन बिल्कुल सही जाएगा बीस नमबर के क्यूशन के अगर आप बात करोगे तो बहुत आसां क्यूशन था लेमडा इकोल टू एच अपॉन एमवी आपको लगाना था जब आप वेल्यू पूट करोगे तब प्रोक्शिमेट आपके पास आएगा पंद्रा इंडू दसकी पावर माइनस का दस जो नेक्स की ऊपर चलते हैं 21 नमबर के ऊपर गए नालबगों के लिए तो यह किस चीज को दुसाता है और जमीन पर पहुंसता है तो पहले सेंपर इंपके यात्रा करता है कि टावर 係ंपर के में उचाई कितनी होगी तो जब आप इसकी टाउर की उच्छा ही निकालोगे, टाइम जब निकालोगे, टी इक वर टो आपके पास रूट में, टू एच अपोंच जी आएगा, टू और एच का मान आपके पास दियावा कितना सो मिटर, और जी का माल लिए आपके पास दस, तो जी रो सी जी कड़ ज जब आप इससे निकालोगे तो टावर की उच्छाई आएगे 500 आपके पास 61 मिटर बिल्कुल है अगले क्यूशन की बात करते हैं थोटिकल क्यूशन सा रहे हैं तेज़ नंबर क्यूशन के अंदर कि निन में से किस मात्रा किस की मात्रा में लीकशन गुणान को आपके पास कम करके आप बहरी बैरल को ले जा सकते हो। कुछ नहीं होता कोई स्थित्व नहीं होता है इस टूटता है वहां पे एलेक्ट्रण की निकलने से उत्वन हो जाती है आपके पास वह कंपन हो इसको बोलती आप लोग होल इस इसको प्रसिते हैं अगला जो कुछण i.e. 25 नमर का अपनार 25 नमर की इंदर देखते हैं हाद 25 नमर कुश्ल में इंदर हूँ मैं लिका वाइ THAT की कौरी में नहीं देख सकते हैं है कि दिखावा इसमें की और ऐसक्यों कोई देख नहीं नहीं होता है परक्रिणों की वजह से आपको चीज़ दिखाई देगी वहां पर उप्शन नमर एक बिल्कुल सही है जब इस नमबर में प्रकास का एक लगू इश्पंद वायू से काच के स्लेव में लंबोत प्रिवेश करता है तो आपको बताना है कि पहले कौन सा कलर बहार निकलेगा तो काच का स्लेव था यह आपके पास मिव पूरतनांग का आपके पास है इसके इंदर कौन से रंग की जादा होगी मैं आपको बदा देता हूं मिव प्रपोर्शनल होता आपके पास वन बाई लेमडा के जिसका लेमडा जितना जादा होता है उसका मिव उतना ह कम होता है लाल रंग का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स आपके पास अपरतनाग जो है वो कम होगा इसका मलब इसका वेलोसिटी ज्यादा होगा लाल रंग पहले से पहले बहां निकर जाएगा सब्सक्राइब करें तो यह थोड़ा सा देखो इसके अंदर क्यूशन बिल्कुल आसान था और थोड़ा लेंग्विज के अंदर थोड़ा सा गुमारक है इसमें एक तार का पत्रों दसों है और इसको अपनी मूल लंबाई के दस्वे इससे तक खीश लिया जाता है मतलब लं मिटर का दस्वे इससा एक मिटर होगा मतलब ग्यारा मिटर तक इसको खीश दिया गया है तो अब बताना कि परत्रों कितना हो जाएगा और प्रपोर्शन होता है आपके पास एहली स्क्वाइर के जब आर बन अपोन एड़ टू का स्क्वाइर जब आप रखोगे लवन को आप एलमान डीजे दस मिटर दिया वार बादवारी जो है वह चुकि आपके पास ग्यारा मिटर तो दस बटा आपके पास ग्यारा का आपके पास स्क्वाइर हो जाएगा तो आंस्वर आजाएगा आपके पास 12.1 अगला क्यूशन बात करते हैं दारावाई चालक में उसमा परिश्यू दिया होगा मतलब मिनिमुम बेली को को मेजर करेगा पहला लिखा वर्णियर के लिपार जिसके वर्णियर पेमाने पर बीस भी वाजन हो दूस्तरा लिखावा एक प्रकाशी के अंतर जो प्रकास की त्रंगदेद्री की सीमा के अंदर लंबाई माप सकता है और प्रकास तंगदेद्री की आपके पास लगवग रेंज जो है वो चैन की पावर माइनस का सेवन मेटर के आसपास होती है तो जो आपके पास जाएका तीन नंबर बिलकूर राइट आंसर होगा 31 नंबर क्यूशन की अगरा बात करते हो तो 31 नंबर क्यूशन के अंदर चितर में एकस पर चलती हुए एक कंगा विस्तापन समय ग्राप दिखाया गया है तो ग्राप से क्या पता चलता आपको देखो स्टाटिक में टी जिरो तक तो विस्तापन बढ़ रहा है इसका मुलब वेग लगाता आपके पास बढ़ता जा रहा है और उसके बाद फिर अ हो जाता है मतनला आपके पास यह कर सकते हैं की जीडो जाएगा तीन नमबर पैस्टेस नमबर क्यूशन का जो आपके पास आंस्वर जाएगा बथीस नमबर के अंदर लग प्तीस नमबर की इस में आपके वह बताया गया है यह देख लीजी कि एक छोटी बाल्टी में थोड़ा सा पानी बरकार एक रसी की सायता से उच्छे उड़वादर उपर उड़वादर वर्थ के अंदर गुमाई जाता है जब बाल्टी सबसे उपर की स्थिति में पहुंसती है तब भी पानी नहीं गिरता है तो इतनी सूजना से हम निसकर्स नीकाल सकते हैं कि किसी का सिर्थ यह मतलब बाल्टी के पानी बढावार बाल्टी बरती यहां तक उपर से गुजरती यह थो फेंज्रती है नहीं गीड़ता है इस वह कभी के ऑपनी सक्वास् पार से बड़ान नहीं होगा तब यह पानी नीची नहीं करेंगा प्शन मबर तीन का बिल्कूर राइट टांस्वर हैं नेक्स कुशन के ऊपर जलते हैं 33 के अंदर कोई आधर स्थरल वर्तिये काट के अनुपर छेतरबल के पाइप में प्रभाइद किया जाता है तो अनुगम अनुबा का व्यास दिया हुआ है तो पाइपों से प्रभाइद सब्सक्राइब तरल के वहिगों का अनुपात क्या होगा यहäक्जिन होता है एवन वी इकवल्ट टू आégटू वी टू एवनbell आपको देया हुआ है आप निकाहा सकते हो क्या पाई आर वन स्कोईर वी उटिष्वाइड सब्सक्राइब निकालोगे दो पॉइंट पांच और जब वेलस्टी का रेशन निकालोगे तो नोन पाथ च्यार आपके पास आ यहाँ एक प Grad तोटने से पहले 20 के जी तक कि वस्तु को लटका सकता है यदि इसको दो बागों में बार दिया जाए तो tempo कि इसके साथ site लटकाया जा सकता है 91 का पकर नीला प्रतित होता है क्यों से जातनी फिसली प्रतित होता है क्योंकि वाई मंडल द्वारा इन वर्णों का प्रकास की तुना में बैंगनी इतना निला प्रकास अधिक प्रकिनन होता है तो निला क्यों कि निले रंग के प्रकास का जो प्रकिनन है वो आपके पास ज्यादा होता है यह आपके पास वाई मंडल द्वारा अन्य सभी वर्ण के प्रकास के तुना में बैंगनी और निले रंग के प्रकास का अधिक प्रकिनन होता है इसलिए हमें आकास निला दिखाई बेता है नेक्स क्यूशन के उपर जलते हैं इसकांच और तीन नहों हो जाएगा कुशन नमर 37 की यह बात करोगे कम्युकिशन सिस्टम का आ गया है संचार का यह इसके वाद आएग आपके पास प्रिक्ष्षग हो सबसे पहले सूचना उसके बाद आपके पास प्रेक्षक प्रेक्षक के बाद आपके पास चेनल फिर ग्राही और उसके बास उचना उप्योग करता अरो तेशन उन्पर क्रीद को मैं आपको बतानी है मतलव यह आपके पास प्रेरिक चीशे जोड है उभी स मैं के पास ईनको आर ये प्रतिरोग और और एक शेवोल्ट की आपके पास बैटरी जिसका वी आरम है आपको पूशन में दिया वाह यह दिया वाह एक ओम यह दिया वाह दो ओम आपको पूछा गया पी यहोता वी आ एमेस प्रीय आर एमेस इस आई-र-मेस और कोज़ फाई पार एफटा आपके पास हैं तो यहां से जब आप V RMS और I RMS V RMS I बराबर होता आपके पास V by R V RMS square by आपके पास R यह आपके पास Z इंटो आपके पास close 5 बराबर होता है R upon आपके पास में कितना Z जब आप Z यहां पे निकालोगे तो Z बराबर आपके पास आएगा कितना एक काई square प्लस दो काई square बराबर आपके पास में root 5 यहां value put कर देना यहां 6 कर देना R की जगा आपको 2 दिया वाए Z की जगा कितना put कर देना 5 आउसर आएगा 14.4 आपके पास वोट के अंदर सक्ति 6 next question की बाद करते हैं 39 की कोई बल्लेवाज आपके पास है और किसी गेंद को यह बारा मिटर पर सेकंड से फेकता है तो लगातार सीधे केंदवाज की दिशह में वापस बेजता है यदि गेंद की बहार जो है वो 0.15 ग्राम अगर दियावा हो तो गेंद कावी कितना होगा समय के परिवर्तन को ही आप आवे बोलते हो आई एकवल टू लिखा जाता है डेल्टा पी और या एफ आपके पास डेल्टा टी आप डेल्टा पी निकाल दीजिए यह दिवार यह मान लीजिए और इसके साथ गेंद ऐसे आई है और ऐसे टकडा के वापिस आगई तो मोमेंटम जो है वह आपके पास एम आ चुका है चेंज इन मोमेंटम तू एम आपके पास में वी तो डेल्टा पी अगर आप देखोगे यहाँ पर तो टू की जगए आपके पास टू एम का मान कितना दियावा है जीरो पॉंट पंद्रा और वी का मान कितना दियावा आपके पास बारा तो आपके पास जो आंस्वर आएगा वो आएगा तीन पॉंट छे न्यूटन एक्जेक टांस्पर आजाएगा तीन पॉंट आपके पास छे न्यूटन चारीस नंबर सामाने आके समझन शम्ता आपको बतानी थी कि कितनी दूरी के उपर आप देखो तो आख के उपर कोई ज्यादा जोड लगाने के आउशकता नहीं पड़ेगी इसको बोलते हैं समझन श पर था यह कह सकते हैं कि केमेस्टी का जो पर था वो मोडरेट था एक दो क्विशन को छोड़ दीजी आप लोग वहर पेपर के अंदर इस तरह की क्या आते हैं बाग की क्यूशन का जो पेटरन था वो बिलकुल मोडरेट था फिजिक्स का भी इतना ज्यादा डिफिकर्ट नहीं था एवरेज आपके पास कह सकते हैं कि आपके पास मोडरेट लेवल का पेपर था यह अपने पास फिजिक्स और केमेस्टी की जो क्यूशन से इनको अपने डिस्कस किया है तो बेट बड़ादी को सुरू हूँ अब मैत की जो मैं आपको मैं आउचर की बता सकता हूं और अलांगि मैत नहीं बढ़ाता हूं लेकिन आंसर की मैं आपको इसके अंदर मैत की जो है वह वन वाइवन बता रहा हूं एक से लेकर के 40 तक की जो क्यूशन है मैतमेटिक्स के उनको मैं आपको बता रहा हूं फेकल्टी यहां अभी एपसेंट है मैतमेटिक्स की तो मैं आपको मैत की जो है वन वाइवन आंसर की बता रहा हूं इसके अंदर ना तो आप आंसर की लगा सकते हो आंसर की आप लगा स सब्सक्राइब करता हूं तो आपके पास ती सब्सक्राइब करता हूं तो थर्ड नमर क्यूशन का अंस्वर साथ है जिसका आपके पास साथ है क्यूशन नमर चार के बात की जाए तो क्यूशन नमर चार का जो आपके पास की है कि नमर चार के अंदर आपके पास एक ही है साथ नमर जो क्यूशन है साथ नमर क्यूशन का अंस्वर माइनस का 128 दिया हुआ है आप आंसर के लगा सकते हो मैं लगवा रहा हूं सिरफ आंसर की आपको बता रहा हूं इसकी क्योष्य की दस को लिए अमंबर कंदर जो अंस्वर है 10 कीषिंगा आग्शुरे के पास पहले हैं पहले और इसका आपके पास माईनस का एक बटा दू है और पहले रा नुम tri … का अंजभर जो है वह पहला option है और 13 collecting आपके पाशन नमबर और ऐसके अंगर और 13 आपके पास तीन है अग्ला क्योंट बता देता हौन भूर्स पिर सका है आपको इसके दर मूल का बताश्या है और इसके आपके पास option number 2 और इसके अंदर आपके पास 15 के अंदर आपके पास option number 1 15 के अंदर option number आपके पास 1 है न क्यूशन नमबर 16 की बात करोगे तो 16 के अंदर आपके पास 3 है और 16 नमबर क्यूशन के अंदर option आपके पास 3 सिक्स बाई आपके पास रूट ट्वंटी नाइन और क्यूशन नमबर सत्रा के अंदर ऑप्षिन नमबर आपके पास बदा देता हूं सत्रा के अंदर ऑप्षिन नमबर आपके पास दो है सत्रा नमबर क्यूशन का आंसवर जो है वो आपके पास दो अठरा नमबर क्यूशन के अंदर एक है और गुनिस नमबर उप्शन के अंदर तीन है एक है और यहां उप्शन नमबर चार है जिसके अंदर आंसवर तीन दे रहा है 20 number question के अंदर अगर आप देखोगे तो 20 number question के अंदर जो right answer है 20 number के अंदर आपके पास एक और यहां आपके पास है 10 root आपके पास 3 21 number question उने देख लिया 22 number question है 22 number question का जो answer है वो आपके पास एक है और 23 number का जो question है इसका भी answer आपके पास एक ही है चोईस नमबर कुशन के अगर आप बात करते हो चोईस नमबर कुशन के अंदर यह देख लिए चोईस नमबर कुशन चोईस नमबर कुशन के अंदर ओप्शन तीन और यहां आपके पास ओप्शन नमबर आपके पास दो जिरो पून चिननमा रहुप थे नस्रेशं पच्ठीज नंब पर किशिंद आपके पास बता दिया और 26 नंबर का जो क्षण अपना 26 नंबर का क्विशन 26 नंबर के पिश्शान के अंदर आपके पास अ मियन्थ पेपी रूट तीं कर चब्सक्राइब मुलबर का जो डूशन है सत्थाइस नमर समय क्विशन आपके पास उसको भी देख लेते हैं 27 नमर कुशन के अंदर आपके पास 16 है option 4 28 नमबर में आपके पास option number कुण सा है 3 और गुंटीस नमबर question के अंदर 4 option है option number 4 option number आपके पास 4 है गुंटीस नमबर में 30 नमबर जो question है 30 नमबर question के अंदर जो right answer है वो आपके पास 0 है 0 और 31 में आपके पास root 2 ठीक इसी प्रकार question number 32 जो है उसके अंदर option number 1 right है और अगर आप question number 33 की बात करते हो तो 33 भी देख लेते हैं आपके पास 33 नमबर question है 33 नमबर question देखते हैं 33 नमबर जो question है इसका answer आपके पास 1 है 33 नमबर question का answer जो है वो आपके पास 1 है question number 34 जो है 34 नमबर का question जो है उसका answer अगर आप देखोगे तो 34 नमबर में option number है 4 और 35 नमबर के अंदर आपके पास option है इसके अंदर option number 1 36 के अंदर भी option number 1 है 36 के अंदर भी option number 1 है आपके पास 35 के अंदर में आपको एक बताया था 37 नमबर का जो question है 37 नमबर question के अंदर option आपके पास है 3 38 नमबर question के अंदर option आपके पास है 4 नमबर option जिसका answer आपके पास 8 है गुन 40 नमबर का question last 2 question और बचे mathematics के गुन 40 नमबर का जो question है गुन्चारीस नंबर की क्यूशन के अंदर आंस्वर जो है वो उप्षन चार और चारीस के अंदर उप्षन तीन गुन्चारीस के अंदर इसके अंदर चार बताया था इसके अंदर उप्षन आपके पास चार और चारीस के अंदर आपके पास उप्षन कितना है फिजिक्स, केमेस्ट्री, मैट, बाइलोजी, अगरिकल्चर, अगरिकल्चर की नहीं होगी साहिए अभी तक है, होगी, सब की हो गई है, तो आप मिला लीजी, कितने क्विशन सही होते हैं, कमेंट सेक्शन में बताइए, थेंक्यू, सो मच्छ